Hello students, welcome to Magnet Brains. This is Anamika Singh. कैसे हैं आप सभी? सो, मैं आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और हाजिर हो चुके होंगे इस प्यारी से सेशन में, इस प्यारी से वीडियो में, जहां मैं आज आप सभी के लिए जो हमारे क्लास नाइन्थ का केमिस्ट्री का चैप्टर चल रहा है परमाणु एवं अणु, इसका एक भाई बहुत ही इंपॉर्टेंट और छोटू सा पार्ट लेकर आई हूँ जिसका नाम है आण्विक द्रव्यमान, इंग्लिश में बेटा जिसे हम मॉलिक्यूलर मास बोलते हैं। सो, आज के इस सेशन में हम मॉलिक्यूलर मास को काफ़ी ज़्यादा डिटेल में पढ़ने वाले हैं और इसके कुछ क्वेश्चंस भी मैं आपको करवाऊंगी जो ऑलरेडी आपकी बुक में गिवन है। तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को, और इसे स्टार्ट करने के पहले मैं आप सभी को हमारे channel Magnet Brains Hindi medium channel के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन देना चाहती हूँ। सो बेटा बहुत ध्यान से सुनिएगा, यदि आप क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ में किसी भी क्लास में हैं so Magnet Brains Hindi medium channel पर आप अपने सब्जेक्ट की क्लासेस अटेंड कर सकते हैं। किसी भी क्लास को देखने के लिए आपको कोई कोर्स बिल्कुल भी परचेस बेटा नहीं करना होगा और ना ही किसी तरह की कोई पेमेंट करनी होगी, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। इसी के साथ मैं आपको बताना चाहती हूँ कि हम पांच स्टेट बोर्ड कवर कराते हैं और वो कौन-कौन से हैं। सो जैसे UP board, Bihar board, MP board, Rajasthan board, Delhi board. And very important, हमारे चैनल पर जितनी भी क्लासेस होती हैं वो सब अरेंज्ड फॉर्मेट में होती है, जहां बेसिक से लेकर एडवांस लेवल हम लेकर चलते हैं और आपके सारे डाउट करते हैं सॉल्व। अब बच्चे ये बोलते हैं कि मैम जो आप हमें पढ़ा रहे हैं और आप हमें जो पढ़ा चुके हैं इन सब के नोट्स कहाँ से मिलेंगे। सो, पहली चीज़ तो मैं यही कहूँगी कि बेटा हैंड रिटन नोट्स बनाओ, बट आपको मेरे स्पेशली नोट्स चाहिए, सो उसके लिए नीचे लिंक दी गई है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ पर जाकर आप ई नोट्स और ई बुक दोनों ही चीज़ें डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, सो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को। और हाँ, कुछ बच्चे इंग्लिश मीडियम के भी होते हैं, भाई इंग्लिश में भी पढ़ाई होती है हमारे चैनल पर, लेकिन इंग्लिश मीडियम चैनल हमारा दूसरा है। सो वे स्टूडेंट्स जो इंग्लिश में पढ़ाई करना चाहते हैं, आप हमारे इंग्लिश मीडियम चैनल पर जाकर पढ़ सकते हैं, जहाँ के जी से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक की क्लासेस बिल्कुल फ्री होती हैं। ओके, सो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। अब हम आण्विक द्रव्यमान पढ़ने जा रहे हैं। पहले ही जिसने वीडियो को लाइक नहीं किया है लाइक कर दीजिएगा, और शेयर नहीं किया हो तो शेयर कर दीजिएगा। देखो, सबसे पहले तो माइंड में ये आता है कि मैम ये मॉलिक्यूलर मास होता क्या है, तो इसके लिए आपको कुछ चीज़ें पता होना चाहिए। जिस चीज़ का या जिस भी पदार्थ का हम मॉलिक्यूलर मास निकाल रहे हैं, यानी कि हम उसका आण्विक द्रव्यमान निकाल रहे हैं, तो हमें पता होना चाहिए कि वो किन किन चीज़ों से मिलकर बना है। क्या कहा बेटा मैंने आपसे, सारी चीज़ें छोड़ दो, सारी चीज़ें भूल जाओ। आप क्या ध्यान रखोगे कि बेटा जिस भी पदार्थ का या जिस भी सब्सटेंस का आप क्या निकालने जा रहे हो, तो आप अगर इसका क्या निकालने जा रहे हो, आणविक द्रव्यमान। क्लियर? क्या निकालने जा रहे हो? सो आप इसका यदि आणविक द्रव्यमान निकालने जा रहे हो सो आपको पता होना चाहिए कि वो जो पदार्थ है वो किन किन चीजों से मिलकर बना है। मैं मेंशन कर दे रही हूँ कि आप क्या ध्यान रखोगे कि भैया वो किन किन चीजों से मिलकर बना है, ठीक है, किन किन चीजों से मिलकर बना है, ठीक है, किन किन चीजों से मिलकर बना है। ओके, ये चीजें आप ध्यान में रखोगे। पहला पॉइंट तो यही। अच्छा, एक और पॉइंट इसके साथ आप ध्यान में रखोगे और वो क्या होगा बेटा? सो वो ये होगा कि किसी भी उस पदार्थ में जिन चीजों से वो मिलकर बना है, उस पदार्थ में जिन भी चीजों से वो मिलकर बना हो, चाहे वो कार्बन हो, हाइड्रोजन हो, ऑक्सीजन हो या कोई भी एक्स वाई जेड चीज क्यों ही ना हो, वो जिन भी चीजों से मिलकर बना हो उन सब का आपको क्या पता होना चाहिए? तो उनका पता होना चाहिए आपको एटॉमिक मास, यानी कि बेटा आपको उसका क्या पता होना चाहिए? परमाणु द्रव्यमान पता होना चाहिए। समझ पाए कि नहीं समझ पाए? चलो, सो मैम ने आपको ये कहानी एक्सप्लेन कर दी, बता दी कि भैया ये ये चीज़ें अगर आपको पता चल गई हैं। अब जैसे इसका किन किन चीज़ों से मिलकर बना है वो पता कर लिया आपने, दूसरी चीज़ कि इन सबका परमाणु द्रव्यमान पता कर लिया, तो इन सब का आपको क्या करना होगा फिर? तो इन सब का आपको करना होगा योग, यानी कि टोटल। और ऐसा करने से आप क्या फाइंड कर पाओगे? सो ऐसा करने से आप आणविक द्रव्यमान निकाल सकते हो। ऐसा करने से आप क्या कर सकते हैं बेटा? सो ऐसा करने से अंत में जब योग कर देंगे तो यहाँ से क्या निकल जाएगा उस चीज का आणविक द्रव्यमान, उस पदार्थ का मॉलिक्यूलर मास आप फाइंड कर सकोगे। ठीक है, तो बस मैंने आपको थोड़ा सा इजी तरीके से समझाने का प्रयत्न किया है, कोशिश की है और उम्मीद मुझे है कि आप इस चीज़ से समझ जाओगे। अब मान लेते हैं कि मैम पेपर में अगर हमें लिखने को आ गया सो हम क्या करेंगे? सिंपली आपको ये करना है बेटा, ये परिभाषा एक सिंपल सी लाइन में आपको डेफिनेशन नोट डाउन फिट कर देनी है वहां पर। जैसे क्या बोला जा रहा है यहाँ पर, किसी पदार्थ का आणविक द्रव्यमान, क्या बोल रहे हैं, किसी भी पदार्थ का आणविक द्रव्यमान उसके सभी संगठक यानी जिनसे मिलकर वो बना है, इन सभी के बात करूं तो ये परमाणुओं के द्रव्यमानों का क्या होता है बेटा, योग होता है। जैसा कि हमने यहाँ पर जाना कि सभी के परमाणु द्रव्यमानों का योग होगा, यानी इससे एक चीज और क्लियर हुई कि हमें सभी का एटॉमिक मास याद होना चाहिए। मैम ये एटॉमिक मास तो आपने पढ़ाया है क्या? जी हाँ बेटा, मैंने आपको ये एटॉमिक मास पहले ही पढ़ा कर रखा है।
इसी चैप्टर में आप पीछे पीछे थोड़ा सा जाओगे, एक दो वीडियो पीछे, तो आपको एटॉमिक मास मिल जाएगा। मैंने प्रॉपर आपको बताया था कि बेटा ये याद कर लेना, ये पीछा नहीं छोड़ेगा और ये फिक्स्ड होता है, याद कर लेना इसको, ये ऐसे भागते हुए तुम्हारे पास आएगा और देखो वो आ गया। ठीक है, तो चलो अब एक काम करते हैं। पहली बात तो इसके यूनिट बता दूं तो इस प्रकार ये अणु का सापेक्ष द्रव्यमान होता है, है ना, जिसे परमाणु द्रव्यमान इकाई यू के द्वारा व्यक्त करते हैं। अब इसकी बेटा अगर कोई हमसे क्या पूछेगा, इकाई पूछेगा, समझ रहे हो कि अगर हमसे कोई इसकी क्या पूछेगा, इकाई, यानी हमसे इसकी यूनिट पूछेगा, तो हम क्या बोलेंगे बेटा कि वो स्मॉल you होती है। क्या होती है, तो हम बोल देंगे कि भाई वो स्मॉल you होती है। ठीक है, अब मैंने जब इतना बता ही दिया है, सो मेरे ख्याल से एक एग्जाम्पल देना तो बनता ही है। तो चलो मैं आपको सेम यही चीज़ एक एग्जाम्पल की हेल्प से समझाती हूँ, पर मुझे इसके लिए क्या चाहिए होगा बेटा, मुझे इसके लिए चाहिए होगा थोड़ा सा स्पेस, जो मैंने यहाँ पर बना लिया है। अब एग्जाम्पल के लिए मैंने यहाँ ले लिया है क्या, तो सुनो, एग्जाम्पल के लिए मैंने ले लिया है कार्बन डाइऑक्साइड। अब इसका मुझे क्या निकालना है, मॉलिक्यूलर मास निकालना है। अब मैं कैसे निकालूंगी, सबसे पहले तो मैं ये देखूंगी कि ये किन किन चीज़ों से मिलकर बना है, जिसके बारे में बात चल रही है वो पदार्थ किन किन चीज़ों से मिलकर बना है। तो मैंने क्या जाना कि ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है ना भाई, ये कार्बन और ऑक्सीजन से मिलकर बना है। किससे बेटा, सो ये कार्बन और ऑक्सीजन से मिलकर बना है। किससे, कार्बन और ऑक्सीजन से मिलकर बना है। ठीक है, फिर मैं आपसे क्या बोलूंगी कि बेटा ये जो कार्बन है ना, अच्छा इंग्लिश में भी लिखा है तो हिंदी में भी लिख देती हूँ, ये हाँ हिंदी में भी लिख देती हूँ। ये हमारा कार्बन हो जाएगा और ये हमारा क्या हो जाएगा, ऑक्सीजन हो जाएगा। क्लियर, कार्बन और क्या हो जाएगा, ऑक्सीजन। सो बेटा बात कुछ इस प्रकार से है कि अब हमने जान तो लिया कि CO2 carbon oxygen से मिलकर बना है, सबका हमें क्या पता होना चाहिए, परमाणु द्रव्यमान। ठीक है, पता कर लेते। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर लिख रही हूँ कार्बन का परमाणु द्रव्यमान। क्या बोला मैंने कि भैया ये कार्बन का परमाणु द्रव्यमान क्या होता है, कितना होता है, समझ रहे हो, कार्बन का परमाणु द्रव्यमान कितना होता है। और यस, ऑक्सीजन का भी तो लिखेंगे हम। तो मैंने यहाँ पर लिख दिया कि बेटा ऑक्सीजन के बारे में भी तो जानना बनता है कि ऑक्सीजन का परमाणु द्रव्यमान कितना है। ठीक है, अब मैंने आपको क्या बताया चंगू मंगू कि भैया इसका परमाणु द्रव्यमान 12U होता है और इसका 16U होता है। याद कर लो, आगे जरूरत पड़ेगी, इसकी पड़ेगी अभी ऑक्सीजन वाले की, ठीक है। सो, अब हम इसका क्या फाइंड कर लेते हैं, हमें दो चीज पता है तो अब हमें ऑब्वियसली हमारा काम तो अब आसान हो जाएगा। हम यहाँ से आसानी से क्या निकाल सकते हैं, आण्विक द्रव्यमान निकाल सकते हैं, यानी कि मॉलिक्यूलर मास निकाल सकते हैं। और वो कैसे निकलेगा बेटा, तो पहली बात तो ये कि आपको यहाँ नोट डाउन करना होगा, है ना। मैं आपको बता रही हूँ कैसे निकालोगे आप। तो हमने देखा पहले हम कार्बन लेते हैं और कार्बन एक एलिमेंट है, एक तत्व है, और कार्बन के कितने एटम है, एक एटम है, यानी हम क्या कर देंगे 12 मल्टीप्लाई बेटा 1 कर देंगे और प्लस। फिर हमने ऑक्सीजन लिया, इसका परमाणु द्रव्यमान कितना है 16, लेकिन यहाँ ऑक्सीजन के कितने एटम या परमाणु है, तो हमने देखा भैया ये तो दो है, समझ गए ना, कितने एटम है इसके, दो एटम है। अब इसको सॉल्व कर लो, कैसे करोगे? सो बेटा ये तो आपका 12 का 12 रहेगा, 16 दूनी ये कितना हो जाएगा 32। अब इसका टोटल करो, 2 और 2 तो 4 हो जाएगा, ये भी 4 हो जाएगा। यानी अगर हम कार्बन डाइऑक्साइड के मॉलिक्यूलर मास को फाइंड करने जाए, है ना, इसके मॉलिक्यूलर मास यानी आण्विक द्रव्यमान को निकालने जाए, सो बेटा ये निकल कर आएगा 44U, ठीक है, हमने उसकी यूनिट भी निकाल दी, ठीक है। तो बस ये होता है हमारा मॉलिक्यूलर मास, और मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको बहुत अच्छे से मॉलिक्यूलर मास समझ में आ गया होगा। तो चलिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाफट से, देन मैं आगे बढ़ती हूँ और आगे की कहानी को अब एक्सप्लेन करती हूँ। ले लिए स्क्रीनशॉट पक्का, और लाइक कर दिया था ना वीडियो को, शेयर भी कर दिया था ना दोस्तों के साथ। नाउ नेक्स्ट आते हैं अब आपकी ही NCERT बुक में क्या है ना भैया, बीच में ये एग्जाम्पल देकर रखा है, इसके ठीक बाद देकर रखा है, तो इसे मैं छोड़ तो सकती नहीं थी, तो मैंने सोचा इसको उठा लेते हैं। तो हम यहाँ पर दो चीज़ों का मॉलिक्यूलर मास निकालेंगे, जैसे अभी मैंने कार्बन डाइऑक्साइड का सिखाया कैसे निकालेंगे, तो तरीका मैंने आपको बताया है, सभी का परमाणु द्रव्यमान एटॉमिक मास याद होना चाहिए बस। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम सबसे पहले इस वाले सेक्शन से, जो कि है, पहले क्वेश्चन पढ़ लूं क्योंकि मुझे तो याद है, आप लोगों को नहीं। पहला क्वेश्चन है कि भैया उदाहरण ये है कि जल, जो कि इसका केमिकल फॉर्मूला रासायनिक सूत्र H2O होता है, इसके सापेक्ष आणविक द्रव्यमान का परिकलन कीजिए, ठीक है। सेकंड क्या बोल रहे हैं, नाइट्रिक एसिड या नाइट्रिक अम्ल HNO3 के आणविक द्रव्यमान का परिकलन कीजिए, ठीक है भाई, okay done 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 done. तो सुनो, सबसे पहले मैंने क्या ले लिया है H2O, और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि किसी का भी अगर हमें मॉलिक्यूलर मास निकालना होता है, सबसे पहले हम देखते हैं कि वो चीज़ किससे मिलकर बनी है। तो हमने क्या देखा कि भैया ये हाइड्रोजन, ठीक है, किससे बेटा, सो ये हाइड्रोजन और क्या बोला जा रहा है? सो बेटा ये हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलकर बनी है। क्लियर? ये हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलकर बेटा ये बनी है, ठीक है। अब बात आ रही है फिर मैम और क्या करना होता है, तो इन सब का एटॉमिक मास लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो सुनो, हाइड्रोजन का परमाणु द्रव्यमान लिखती हूं मैं यहाँ पर, तो मैं लिखूंगी हाइड्रोजन का, हाइड्रोजन का परमाणु द्रव्यमान। क्लियर? हाइड्रोजन का परमाणु द्रव्यमान। चलो बताएंगे सारे के सारे बच्चे कितना होता है। हाँ जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि कितना होता है। एंड वेरी इंपॉर्टेंट, ऑक्सीजन का परमाणु द्रव्यमान कितना होता है, समझ रहे हो? चलिए क्या बात है। अब मैं आप सबके कमेंट्स अभी तो नहीं देख सकती, लेकिन मैं बाद में जरूर देखूंगी कि कितने बच्चों ने ये बताया है। सो बेटा हाइड्रोजन का परमाणु द्रव्यमान होता है वन और ऑक्सीजन का कितना होता है? सो वो जस्ट अभी हमने पढ़ा था सोलह होता है। कितना होता है? सोलह। अब हम इसका क्या निकालने जा रहे हैं? मॉलिक्यूलर मास निकालने जा रहे हैं। चलो तो मैं क्या करने वाली हूँ, तो मैं लिखूंगी आणविक द्रव्यमान। क्लियर? फिर मैं क्या लिखूंगी? सो मैंने लिख दिया इसका आणविक द्रव्यमान, जिसके लिए मुझे क्या करना होगा। सो याद करिए मैम ने आपको क्या बताया था बेटा, कि आपको पहले देखना है हाइड्रोजन है अगर, तो हमने देखा कि हाइड्रोजन का एटॉमिक मास परमाणु द्रव्यमान वन होता है, और फिर हमने देखा कि हाइड्रोजन के एटम कितने हैं, दो हैं, सो हम इसमें दो से मल्टीप्लाई कर देंगे। फिर हमने देखा ऑक्सीजन का एटॉमिक मास कितना होता है, सिक्सटीन, और इसके कितने एटम है, सो बेटा वन, तो हम वन से इसे मल्टीप्लाई करेंगे, तो ये दो का दो हो जाएगा, क्योंकि टू वन जा तो टू होता है, एंड सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन हो जाए होता है, यानी ये कितना निकल कर आएगा बेटा, एटीन you निकल कर आएगा। एंड वेरी इंपॉर्टेंट, इसके सामने भी इसकी यूनिट आप लगा देना, एंड यही इसका क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। पहला वाला निकाल पाए, दूसरा वाला जल्दी से फाइंड करो, फटाफट से फाइंड करके मुझे बताओ, है ना, फिर मैं अभी यहाँ पर आपको लिखवा रही हूँ। तो पहली कहानी तो हमारी यहाँ पर होती है finish, done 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 done. Now second की तरफ अब हम मूव करते हैं और दूसरे कहानी को हम जानते हैं, जो कि क्या है बेटा, H N O three. Clear? क्या है ये, एच एन ओ थ्री है। अब बात ये आती है कि मैम ये जो नाइट्रिक एसिड है कैसे निकालेंगे, तो अगेन सबसे पहला कॉन्सेप्ट मैम ने आपको क्या बताया था कि भैया पहले देखो कि ये किससे मिलकर बना है। तीन तरीके के एलिमेंट से मिलकर ये बना है। हमारा जो नाइट्रिक एसिड है तीन तरीके के किससे मिलकर बना है, एलिमेंट से मिलकर बना है, तत्वों से मिलकर बना है। और वो है बेटा सबसे पहले तो हमारा क्या हो जाएगा, हाइड्रोजन।
जगह कम पड़ने वाली है मुझको, बट ठीक है मैं मैनेज कर लूँगी। ये हमारा क्या हो जाएगा, नाइट्रोजन। ओके, ये नाइट्रोजन होगा। और क्या हो जाएगा, सो हमारा यहाँ पर हो जाएगा ऑक्सीजन। समझे कि नहीं समझे? चलो भाई समझ तो आप गए ही होंगे, ठीक है। सो अब सभी का द्रव्यमान देखें, कौन सा द्रव्यमान? सो इसका परमाणु द्रव्यमान। तो मैंने क्या बोला भैया, हाइड्रोजन का परमाणु द्रव्यमान, मैंने लिखा यहाँ पर हाइड्रोजन का परमाणु द्रव्यमान। गलती से ये मत बोलना हमें नहीं पता मैडम, लिखा ही है, अभी पढ़ाया था। तो पहले मैं हाइड्रोजन का परमाणु द्रव्यमान और देखो वो लिखो वन यू, और क्या हो जाएगा बेटा, सो नाइट्रोजन का परमाणु द्रव्यमान, ठीक है, हाइड्रोजन और नाइट्रोजन का परमाणु द्रव्यमान, और किसका, तो फिर ऑक्सीजन का परमाणु द्रव्यमान, ठीक है, और ऑक्सीजन का परमाणु द्रव्यमान, ठीक है। चलो तो अब बात ये है भाई कि कितना होता है। सो भैया हाइड्रोजन का तो जस्ट अभी मैम ने आपको बताया था थोड़ी देर पहले ही बेटा, ये वन यू होता है। कितना होता है? सो ये होता है भैया वन यू. नाइट्रोजन का परमाणु द्रव्यमान कितना होता है? तो सुनो, ऑक्सीजन का तो भैया सिक्सटीन यू होता है, और नाइट्रोजन का कितना होता है? अच्छा एक बात बताओ, हमने कार्बन का कितना देखा था? बारह होता है, ठीक है। सो सुनो, नाइट्रोजन का होता है फोर्टीन यू, इसका तो सिक्सटीन यू ही रहेगा। ये चेंज नहीं होता ऐसे कि हम किसी चीज़ में इसको फाइंड कर रहे हैं, निकालने के लिए अलग से निकाल दिख, देख रहे हैं तो ये दूसरी चीज़ में जाके चेंज, दूसरे सब्सटेंस दूसरे पदार्थ में जाके चेंज, ना जी ना, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। चलो अब मैं क्या करूँगी, तो अब मैं इसका आण्विक द्रव्यमान निकालूंगी, ठीक है। चलो वैसे तो हम पूरा कॉपी कर लेते हैं, क्यों इतनी मेहनत कर रहे हैं। चलो तो हम इसका क्या निकालने जा रहे हैं, आण्विक द्रव्यमान, और ये निकलेगा कैसे, तो सुनो कितना गंदा कॉपी हुआ ना, आपको भी यही लग रहा है क्या? मुझे भी लग रहा है। तिरछा नहीं, सुंदर सा लिखेंगे हम। तो मैं यहाँ पर लिख रही हूँ आण्विक द्रव्यमान। वैसे तो हम उसे भी ठीक कर सकते थे घुमा फिरा के, बट ठीक है, अब मैंने मिटा ही दिया और ये लिख ही दिया है, तो अब इसी के अकॉर्डिंग हम चलेंगे, ठीक है बेटा। अब सुनो होता क्या है, हमने क्या देखा, हाइड्रोजन के कितने एटम है, वन, सो वन मल्टीप्लाई वन कर दो, है ना। फिर हमने क्या देखा भाई, नाइट्रोजन का कितना एटम है, वन, सो फोर्टीन मल्टीप्लाई वन कर दो।
और फिर हमने क्या देखा कि भैया ऑक्सीजन के कितने एटम है? तीन, तो 16 मल्टीप्लाई 3 कर दो। अब हम इसे सॉल्व कर लेंगे। सो ये तो वन का वन होगा, फोर्टीन वन ज़ा फोर्टीन होगा, सोलह बत्तीस, सोलह बहत्तर, सोलह का सोलह, सोलह बत्तीस, और सोलह तिया कितना हो जाएगा, छः बारह छः तिया अठारह की आठ, अड़तालीस होगा ऑब्वियसली, और क्या ही हो सकता है। चलो सबका टोटल कर दो भैया अब, फोर्टी एट, फोर्टीन एंड वन, आठ चार बारह और तेरह के तीन, ये पावर वन चली जाएगी, चार पाँच छः, यानी ये सिक्सटी थ्री यू हो जाएगा बेटा। कितना होगा? सिक्सटी थ्री यू ये हो जाएगा। तो फोर्टी एट का फोर्टीन और ये वन में जोड़ देंगे तो आठ चार बारह और एक ये, एक मिला के तेरह, और ये पावर वन चढ़ जाएगी, चार पाँच और छः, सिक्सटी थ्री इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। यानी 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 कि जो नाइट्रिक एसिड है ना बेटा, सो नाइट्रिक एसिड की अगर मैं बात करूं, इसका एटॉमिक मास 63 यू निकल कर आएगा। सारे बच्चे मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ, आ गया तुमको निकालना या नहीं आया? सबको आ गया ना पक्का? ट्रस्ट कर लूं मैं तुम लोगों पे? तुम लोगों का मुझ पे करना है, मैंने करके बता दिया सब, तुम्हें तो दिया ही नहीं है। ऐसे स्लो जरा जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो, है ना। और अगर स्क्रीनशॉट लेने में ये अगर मेरे खड़े होने से कट रहा है तो ये लो, इसे मैंने यहाँ शिफ्ट कर दिया। ओके, नाउ आगे बढ़ जाऊँ अब मैं, पक्का? चलिए, तो मॉलिक्यूलर मास मैंने आपको फाइंड करना तो सिखा दिया है, अब एक और चीज निकालना सिखा रही हूँ, सूत्र इकाई द्रव्यमान। ये लगभग वैसे ही निकलता है, बस छोटू सा चेंज है, चलो जानते हैं। किसी पदार्थ का सूत्र इकाई द्रव्यमान उसके सभी संगठक परमाणुओं के परमाणु द्रव्यमानों का योग होता है। सुनते चलना, लगभग सेम ही है पर छोटू सा डिफरेंस। सूत्र द्रव्यमान का परिकलन उसी प्रकार से करते हैं जिस प्रकार से हमने आणविक द्रव्यमान का परिकलन किया था। तो ये चीज तो कंफर्म हो गई, समझ में आ गया कि इसका भी परिकलन या इसकी गणना भी वैसे ही की जाएगी जैसे किसकी गई की गई थी मॉलिक्यूलर मास की। अंतर केवल इतना होता है कि यहाँ पर हम उस पदार्थ के लिए सूत्र इकाई का उपयोग करते हैं जिसके संगठन कैसे होते हैं, आयन होते हैं। समझ रहे हो, आयंस होते हैं ऐसा हम कह सकते हैं। आपको आयंस तो पता ही है, आयन क्या होते हैं, दो तरीके के, एक धन आयन, ऋण आयन, दो, दो, दो तरीके के ये होते हैं। तो अंतर क्या होगा, दोनों का तरीका सेम ही है निकालने का। एटॉमिक मास हमें यहाँ पर भी चाहिए, परमाणु द्रव्यमान यहाँ पर भी चाहिए, पर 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 अंतर केवल इतना है कि यहाँ पर हम उस पदार्थ के लिए सूत्र इकाई का उपयोग करते हैं जिसके संगठक कैसे होते हैं, आयन होते हैं।
उदाहरण के लिए अब जैसे क्या है, सोडियम क्लोराइड है, आपको आपकी NCERT ने एग्जांपल देकर ये समझा दिया कि जैसे सोडियम क्लोराइड, इसे हम कैसे लिखते हैं भैया, NaCl लिखते हैं बेटा, है ना, NaCl लिखते हैं, है ना। अब हमने क्या देखा, इसके इकाई सूत्र द्रव्यमान का परिकलन करना है, तो ठीक है, पहली बात तो इसके संगठन कैसे हैं, आयन, ये यहाँ पर धनायन और ये यहाँ पर ऋण आयन, क्लियर। अब हमने क्या देखा कि अब इनका हम आसानी से क्या निकाल सकते हैं, तो सूत्र इकाई द्रव्यमान निकाल सकते हैं, जिसके लिए हमें क्या पता होना चाहिए, सबसे पहले तो सोडियम Na सोडियम का एटॉमिक मास पता होना चाहिए, जो कि कितना होता है बेटा, 23 होता है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, तो सुनो, अगर जिसको इससे ना समझ में आ रहा हो तो पूरा लिख के समझाती हूं मैं कि जैसे NaCl है ना बेटा, तो आपको सिंपली ये करना है कि आप बोलोगे कि आपको पता होना चाहिए सोडियम का परमाणु द्रव्यमान, क्या पता होना चाहिए। सो सबसे पहले आप बोलोगे कि सोडियम का भैया परमाणु द्रव्यमान कितना होता है, ठीक है, सोडियम का परमाणु द्रव्यमान कितना होता है, ठीक है, और इसी के साथ क्लोरीन का, है ना, इसी के साथ साथ हम किसका निकालेंगे, क्लोरीन का परमाणु द्रव्यमान कितना होता है वो हम निकालेंगे, ठीक है, मतलब निकालेंगे क्या पता होना चाहिए। तो ये होता है बेटा कितना, तो सोडियम का होता है twenty three and very important chlorine का कितना होता है, थर्टी फाइव पॉइंट फाइव यू होता है। समझे कि नहीं समझे? तो हमने जान लिया कि किसका द्रव्यमान जो है, परमाणु द्रव्यमान क्या होता है। चलो अब जल्दी से फाइंड कर लेते हैं यहाँ पर बेटा क्या, तो अब हम निकालने जा रहे हैं सूत्र इकाई द्रव्यमान। क्या निकालेंगे, सूत्र इकाई द्रव्यमान हम यहाँ पर निकालेंगे। मैंने आपको वो लिस्ट भी बताई थी आयंस वाली, है ना, बहुपरमाणुक आयन हमने देखे थे, याद करिए देखे थे कि नहीं देखे थे, और भी बहुत सारी चीजें वो लिस्ट में मैंने सब कुछ आपको ऑलरेडी बताया था। यानी कि हमने कुछ ऐसे आयन देखे थे जिन पर आवेश कैसा था, पॉजिटिव था, और किसी पर आवेश कैसा था, नेगेटिव था। ये याद करो, उस लिस्ट की हमें अब जरूरत पड़ेगी ताकि हम सूत्र इकाई द्रव्यमान निकाल सकें। सो, अब बेटा बात आती है क्या, तो ये तो NaCl तो है ही इसमें, है ना, सोडियम क्लोराइड का एक एग्जांपल देकर जैसे हमें यहाँ पर बताया है। सो, 23 हमने यहाँ पर ले लिया है सोडियम का, ये परमाणु द्रव्यमान है, और सोडियम के कितने एटम है, सो भैया वन है। वहीं बात करते हैं कि भैया क्लोरीन के कितने एटम है, सो ये भी वन है, यानी ये क्या हो जाएगा 23 प्लस 35.5 होगा। इन सबका टोटल करेंगे ना भाई कितना निकल कर आएगा, तो इधर मैं तुम्हें करके बताती हूँ। इधर देखो ऐसे और ऐसे, और ये 58.5 यू निकल कर आना चाहिए, ठीक है। चलो यही इसका क्या हो जाएगा चंगू मंगू, करेक्ट आंसर होगा, बिल्कुल सही आंसर होगा। सो मैं उम्मीद करती हूँ कि जितना भी मैंने यहाँ पर लिखा है वो सब आपके भेजे में जाकर हो गया होगा स्टोर, ठीक है। चलो अब आपकी NCERT में ना एक लास्ट चीज और देकर रखी है, सूत्र इकाई द्रव्यमान का ही मतलब एक क्वेश्चन हमसे पूछा है कैल्शियम क्लोराइड को लेकर। तो ये कैल्शियम क्लोराइड की बात करें तो पहली बात तो ये एक ऐसा संगठक से मिलकर बना है जो कि क्या है, आयन है। हमसे यही तो बोला था कि अंतर केवल क्या होगा मॉलिक्यूलर मास में और इसमें, यानी आणविक द्रव्यमान में और सूत्र इकाई द्रव्यमान। तो हमसे बोला था सूत्र इकाई द्रव्यमान में अंतर केवल इतना होगा उससे कि यहाँ पर हम उस पदार्थ के लिए सूत्र इकाई का उपयोग करते हैं, उस पदार्थ, उस सब्सटेंस के लिए जिसके संगठक के क्या होते हैं, आयन होते हैं। आयन की ऑलरेडी लिस्ट आपके पास है जिनमें से भैया कैल्शियम क्लोरीन दोनों ही इंक्लूड हैं, कैल्शियम भी इंक्लूड है और भैया क्लोरीन भी क्या है, इंक्लूड है। समझे कि नहीं समझे? चलो तो ठीक है, अब इसको भी ले लेते हैं, हम इसको सॉल्व करें। कैसे करोगे तो सुनो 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 सुनो, ठीक है। आपको इसे सॉल्व ऐसे करना है। सबसे पहले तो मैं लिखूंगी यहाँ पर कैल्शियम का परमाणु द्रव्यमान, किसका बेटा, सो कैल्शियम का परमाणु द्रव्यमान। सबसे पहले तो मैंने यहाँ पर यह लिख दिया कि कैल्शियम का परमाणु द्रव्यमान। अच्छा, और क्या लिख सकती हूँ भैया, क्लोरीन का भी तो लिखूंगी ना, कैल्शियम और क्या लिख दिया मैंने बेटा, क्लोरीन का परमाणु द्रव्यमान। समझे कि नहीं समझे? अच्छा, अब कैल्शियम का परमाणु द्रव्यमान कितना होता है, सो बेटा ये 40 यू होता है, और वहीं क्लोरीन की बात आएगी तो इसका कितना होगा, तो ये याद कर लेना 35.5 यू हो जाएगा, ठीक है। अब हम क्या निकालेंगे इसका सूत्र इकाई द्रव्यमान। चलो भैया हम इसका सूत्र इकाई द्रव्यमान जल्दी से निकाल देते हैं, जल्दी से फाइंड कर लेते हैं, ठीक है। कैसे निकालोगे भाई, तो एक बात बताओ, हमने देखा कैल्शियम के कितने एटम है, पहली बात तो इसका परमाणु द्रव्यमान 40 है, इसका एटम कितना है, ओनली 1 है। क्लोरीन का क्या है, तो क्लोरीन का परमाणु द्रव्यमान 35.5 मल्टीप्लाई बाय 2, क्योंकि इसके एटम कितने हैं बेटा, 2 है। चलो सॉल्व कर लो जरा जल्दी से, ये तो 40 का 40 होगा, इन दोनों का मल्टीप्लाई करने पर बेटा ये 71 आता है, और इन दोनों को हम ऐड करेंगे तो ये 1 1 1 क्या हो जाएगा यू, यही इसका क्या है करेक्ट आंसर। जिन बच्चों को मल्टीप्लाई भी करने में दिक्कत होगी तो इधर देखो 35.5 मल्टीप्लाई बाय 2 करना है, 5 दूनी 10, 0 यहाँ 1 यहाँ, 5 दूनी 10 और एक ये 11, फिर ये यहाँ 3 दूनी 6 और एक ये 7। पॉइंट के पहले हमने क्या लगा दिया, 0 के पहले क्या लगा दिया, डेसिमल।
और अब हम इसे हटा सकते हैं, यानी ये क्या हो जाएगा 71 यू, इसका, अ, 71 जो है इसका मल्टीप्लाई करने पर आएगा और दोनों को ऐड कर देंगे, 111 यू इसका करेक्ट आंसर होगा। सो दैट्स इट। आयंस का बस थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, लिस्ट थोड़ी सी याद कर लीजिएगा, और बाकी तरीका दोनों का सेम ही है, है ना, बस हाँ थोड़ा सा जो अंतर है वो थोड़ा सा ध्यान रखना। बाकी ये आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर नहीं किया है तो शेयर कर दीजिएगा, और यस चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। अच्छा, मैग्नेट ब्रेन्स के कुछ अदर प्लेटफॉर्म्स भी हैं बेटा, जैसे फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, ट्विटर है, टेलीग्राम है, व्हाट्सएप है। साथ ही साथ आप मैग्नेट ब्रेन्स की जो क्लासेस हैं वो यूट्यूब पर तो मेरी ले ही सकते हैं क्लासेस, लेकिन आप एप्लीकेशन के थ्रू जुड़कर और वेबसाइट के थ्रू जुड़कर भी मेरी लाइव प्लस रिकॉर्डेड दोनों क्लासेस ले सकते हैं। बेटा ई नोट्स और ई बुक की लिंक आपको नीचे मिलेगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और ये है हमारे हिंदी इंग्लिश मीडियम के टॉप कोर्सेज, जैसे C B S E board, Delhi board, bihar board, UP board और इसी के साथ MP board, Rajasthan board, Vedic maths, crash course, spoken English, ये सब कुछ हम करवाते हैं कवर। सो कोई भी डाउट होगा सो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ लीजिएगा। इसी के साथ साथ अब मैं यहाँ पर इसे समाप्त कर रही हूँ। कैसा लगा आज का सेशन ये भी ज़रूर बताइएगा। तो मिलेंगे अब हम हमारे नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you class.